Hello friends, I am your acupuncturist Abid Khan. Welcome to my channel. Today I am going to explain you about CV12 acupoint. Chinese में इसको ZHONG WAN बोलते हैं। ये एक फ्रंट कलेक्टिंग पॉइंट है स्टोमक ऑर्गन का, फ्रंट कलेक्टिंग पॉइंट है मिडिल वार्मर का, पेट के बीच के हिस्से का, जिसे मिडिल बर्नर भी बोला जाता है। गैदरिंग पॉइंट है सारे यांग ऑर्गन्स का। CV12 को एक ENERGY CENTRE है जिसे SPLEEN CENTRE भी कहा जाता है। ये SPLEEN CENTRE तीन लेवल पे वर्क करता है। सबसे पहला फिजिकल लेवल पे, दूसरा इमोशनल लेवल पे, तीसरा मेंटल लेवल पे। फिजिकल लेवल पे ये रिस्पॉन्सिबल है माउथ से लेके इंटेस्टाइन्स तक जितने भी ऑर्गन्स हैं और डाइजेशन का जो प्रोसेस होता है माउथ से लेके इंटेस्टाइन्स तक, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। इमोशनल लेवल पे ये इमोशंस को बैलेंस करता है, जो इमोशनल ग्रुप में आते हैं जैसे कि worry, insecurity, over concern. Mental level पे ये रेगुलेट करता है प्रोसेस ऑफ मेमोरी को और साथ ही ब्रेन के एनालिसिस करने की क्षमता को, उसको भी साथ में रेगुलेट करता है। इसके चार एक्शंस हैं। सबसे पहला, ये टोनीफाई करता है, एज ए टॉनिक काम करता है स्टोमक और SPLEEN के लिए। DAMP AND PHLEGM बॉडी में हो जाए उसको रिजॉल्व करता है। स्टोमक एनर्जी को रेगुलेट करता है और साथ ही माइंड को काम करता है। इसके जो symptoms हैं वो है WEAK CONSTITUTION, बॉडी का संविधान जो है वो कमज़ोर होता है, WEAK MUSCLES, WEAK LIMBS, POOR APPETITE, भूख नहीं लगती, लूज स्टूल्स, डायरिया रहता हो, उसके अलावा थकान जल्दी हो जाती हो, TIREDNESS हो जाती हो, उसमें बहुत अच्छा यूज़ है इस पॉइंट का। ABDOMINAL FULLNESS, पेट फूला फूला सा रहता हो, मुंह में चिपचिपा टेस्ट आता हो, स्टिकी टेस्ट आता हो, उसके अलावा इडीमा होता हो, इडीमा हो, डिप्रेशन हो, उसमें बहुत अच्छा यूज़ है। पेट के जितने भी सारे रोग हैं जैसे एपिगैस्ट्रिक पेन, पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द रहता हो, खट्टी डकारें आती हो, मतली आती हो, उल्टी आती हो, एपिगैस्ट्रिक फुलनेस रहती हो, पेट फूला फूला रहता हो, भूख ना लगती हो, इन सब में बहुत अच्छा यूज़ है CV12 का। सबसे लास्ट ये एक माइंड को काम करता है। माइंड को काम कर, करता है, उसकी वजह से ये डिप्रेशन को ट्रीट करता है, वरी को ट्रीट करता है, एंग्जाइटी को ट्रीट करता है। बहुत यूज़फुल पॉइंट है, लगभग डेली प्रैक्टिस में यूज़ होता है। आइए अब इसकी लोकेशन जानते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है CV12, ये एक ENERGY CENTRE भी है जिसे SPLEEN CENTRE बोला जाता है। इसको लोकेट करने का बहुत आसान तरीका है। ये UMBILICUS है, हाथ इस तरह रखना है सबसे पहले आपको, Umbilicus से फोर फिंगर्स ऊपर CV12 है। एक बार फिर से मैं आपको दोहराऊंगा, CV12 जानने का बहुत आसान तरीका है। ये अम्बेलिकस है, हाथ आपको इस तरह रखना है और अम्बेलिकस से फोर फिंगर्स ऊपर CV12 है, ये CV12 है। Thank you for watching my video. Subscribe करना ना भूलें और लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। Thank you very much, see you next time.